निवेशकों और private limited कंपनियों के लिए चार बड़ी खुशखबरी और तीन उससे भी बड़ी खुशखबरी। अपडेट इसी महीने से होने जा रहा है दोस्तों। डेरिवेटिव्स के कुछ अपडेट हैं और बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज और देश की सबसे बड़ी एक्सचेंज SEBI की रेगुलेटरी के द्वारा आपको ये खबर। सरकार ने फैसला लिया, एक बढ़िया साफ सुथरा छवि जो M B A V K Singh लगातार कई वर्षों से बोलते आ रहे हैं कि stock market को भी साफ सफाई की ज़रूरत है और नीट एंड क्लीन रहने की। जिस तरह देश में सभी सफाई अभियान शुरू था, स्वच्छता अभियान, और स्वच्छता अभियान क्या है बहुत लोगों को मालूम चल चुका है। तो stock market में भी थोड़ा बहुत सफाई जो हो रही थी, थोड़ा और ज़्यादा होने की कोशिश है सरकार की। और इसमें आपने देखा होगा चार बड़ी जो खुशखबरी है वो मैं आपको पहले बता दूं। चार बहुत बड़ी खुशखबरी जो आपको एक दो तीन चार वो आपको मैं बता दूं। सबसे पहली बड़ी खुशखबरी है कि अब हमारी देश की भारतीय stock market से जुड़े हुए जो लिस्टेड कंपनियां हैं या लिस्टेड होने वाली है, वो आपको विदेशी share बाज़ार में भी अब आसानी से लिस्टिंग होने वाली है और हो सकती है। तो एफ आई आई जैसे हमारे देश में इन्वेस्ट करते हैं, उसी तरह अब विदेश की जो विदेशी जो हमारे इन्वेस्टर हैं, अब उनको भी वहाँ पे आराम से डायरेक्ट वो भी अपने पोर्टफोलियो में शामिल कर सकते हैं और वहीं से वहीं माल खरीद सकते हैं दोस्तों। दूसरी बड़ी खुशखबरी ये है कि आपको एक करोड़ से नीचे, एक करोड़ से, एक करोड़ से नीचे इन्वेस्ट करने वाले या ट्रेडिंग करने वालों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है कि किसी तरह का कोई भी टैक्स या बर्डन नहीं है दोस्तों। और एक करोड़ से लेकर तीन करोड़ तक, तीन करोड़ से लेकर चौदह करोड़ तक, सॉरी साढ़े सात करोड़ तक और सात सौ पचास करोड़, सात सौ पचास करोड़ से पंद्रह सौ करोड़ और पंद्रह सौ करोड़ से ऊपर के बहुत सारा कुछ मामूली सा सौ रुपया, डेढ़ सौ रुपया की बढ़ोतरी हुई है, जो एक बड़ी, बहुत बड़ी अच्छी चीज़ है, जिनमें कि एक सुचारू रूप से चलेगा। दूसरी तरफ यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, एक यहाँ पे डेरिवेटिव अपडेट मैं बता दूँ, जो डेरिवेटिव धान चावल गन्ना, सॉरी दाल चावल दलहन और तिलहन की जो डेरिवेटिव होती थी वो आपको अभी ऐसे तो था दिसंबर तक 2023 में, लेकिन अब 2024 तक दिसंबर तक बढ़ा दिया सरकार ने और इस पर कोई भी आप ट्रेडिंग नहीं कर सकते हैं। दूसरी तरफ कोई भी इसमें आपको अपडेट एक साल और बढ़ा, मतलब पहले से तो था ही लेकिन अब बढ़ा दिया गया है दोस्तों। दूसरी तरफ आपको मैं एक बता दूं कि अब जितनी भी एक बहुत बड़ी चीज़ अपडेट होने वाली है, जो private limited कंपनी थी दोस्तों, जो शेयर जिसके इशू होते थे, private limited कंपनी के शेयर इशू होते थे, लिस्टिंग नहीं होने के बाद, लेकिन लिस्टिंग होने से पहले भी अब उनको डीमेट अकाउंट में ट्रांसफ़र करने की योजना बन चुकी है और इस पर बहुत जल्दी मोहर लग जाएगी। जितने भी private limited कंपनी है उनको भी एक बढ़िया, ताकि ये जो घोटाले और महा घोटाले जो होते थे private limited कंपनियां खोलने के बाद और जो पहले से खुले हुए हैं, उनको बड़े-बड़े जो घड़ियाल हैं वो अपने तीन साल पाँच साल जो stock market में लिस्टेड नहीं है तो देखते थे कि क्या है कंपनी कौन सी है, वो ख़रीदते थे और ख़रीद कर लेकर फिर वो लिस्टिंग करवाते थे और लिस्टिंग करवाने के बाद ये बहुत बड़े खेल जो बड़े छोटे-छोटे इन्वेस्टर और नए इन्वेस्टर की बहुत बड़ी बर्बादी और पैसे की पता नहीं चलता था, अपर सर्किट लोअर सर्किट लगाकर और खेल हो जाता था। और ये हमारे stock market में बहुत बड़ी और मोदी सरकार को M M B A V K Singh की तरफ से ढेर सारी बहुत बड़ी हम आभार व्यक्त करते हैं कि इस तरह की अपडेट करने सरकार जा रही है। SEBI की बहुत बड़ी इसमें भूमिका है, उनको भी बहुत बहुत कोटि कोटि हम आभार व्यक्त करते हैं दोस्तों। Bombay stock exchange, national stock exchange के जुड़े हुए जितने भी स्टॉक्स से रिलेटिव हमारे, चाहे जो भी इस तरह की एनालिसिस्ट हो, एडवाइज़र हो या stock market से जुड़े हुए जो भी जॉब में हो या उनकी बहुत बड़ी कोई भी ड्यूटी है, वो भी अपना भूमिका निभा रहे हैं दोस्तों। तो ये तीन अपडेट जो है, चौथा अपडेट ये है कि आपको अब शेयर बाज़ार में आसानी से विदेशी शेयर भी खरीद सकते हैं। उसके लिए सिर्फ और सिर्फ एक इंटरनेशनल ट्रेडिंग अकाउंट खोलने की ज़रूरत पड़ती है, तो पुराना अपडेट होए। अब जो है दोस्तों, तीन सबसे बड़ी, उससे भी बड़ी खुशखबरी क्या है वो आप मैं बता दूं कि जो आप pennystocks खरीदते थे, पेनी स्टॉक खरीदते थे और पेनी स्टॉक खरीदने के बाद <coughs> सॉरी खरीदने के बाद वो आपको कभी-कभी क्या है कि उसी दिन अपडेट नहीं होता था। उनको एक जिम्मेदारी बनी कि जैसे आप स्टॉक खरीदते हैं उसके बाद आपको मैसेज आना चाहिए, मैसेज के बाद उनको मेल आना, मेल मेल आना चाहिए आपको। अगर मेल नहीं आता, मैसेज नहीं आता और आपके उसी दिन नहीं अपडेट होता है तो आप तुरंत आप उस ब्रोकर को कॉल की कर सकते हैं और अपनी जानकारी ले सकते हैं। दूसरी तरफ मेरी तरफ से एक मेरे बहुत बड़ी एडवाइस है कि आप कुछ भी हो जाए ऑनलाइन, कुछ भी ऑनलाइन हो जाए ट्रेडिंग, चाहे हमारा जितना भी नेटवर्क बढ़ जाए, हमारा ऑनलाइन ट्रेडिंग हो या ऑनलाइन बिजनेस हो या ऑनलाइन हमारे डिलीवरी हो, ये सभी के देखते हुए अच्छी बात है कि हमारा जो नेटवर्क है और हमारा ऑनलाइन जो सिस्टम है बहुत तेज़ी से फास्ट ग्रो कर रहा है। लेकिन आपको मेरी एडवाइस mba_vk_singh की, आप डायरी मेंटेन ज़रूर करते रहिए। क्या ख़रीदें, क्या बेचें, किस प्राइस पर ख़रीदें, कौन सा डेट में ख़रीदें, किस टाइम में ख़रीदें, आपको आने वाला एक दुकान की एक बहुत बड़ा जिम्मेदारी है। शेयर बाज़ार में इन्वेस्ट करने से पहले आपको ज़रूर बड़े इन एनालिसिस्ट से, बड़े एडवाइज़र से सलाह लेनी चाहिए और अपना पैसा सुरक्षित किस कंपनी में लगाएं वो ज़रूर आपको देखना चाहिए दोस्तों। अगर इससे आपको संतुष्टि मिलती है तो ज़रूर लाइक कीजिए। अगर पहली बार आए हैं हमारा intraday tech Mumbai M B B K Singh channel पे तो आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने दोस्तों को शेयर भी कीजिए दोस्तों। और दीपावली की ढेर सारी शुभकामनाएं आपको और आपके पूरे परिवार को M B A B K Singh की तरफ से देते हैं। माँ लक्ष्मी की कृपा आपको बरसती रहे दोस्तों, और भगवान कुबेर का खजाना आपके तिजोरी भरती रहे। धन्वंतरी आरोग्य देवता है, उनका भी आशीर्वाद जरूरी है। स्वास्थ्य धन है, इसलिए उनकी भी धनतेरस के दिन पूजा जरूर कीजिए। चलिए तीन अपडेट, बड़ी अपडेट क्या है वो हम आपको बता दें। अगर share बाज़ार में आप share बाज़ार में अगर आप इन्वेस्ट करते हैं, सभी लोग आते हैं पैसा कमाने, पैसा बनाने के लिए दोस्तों, लेकिन आप पैसा लगाने के लिए जो भी stock market में लगाते हैं उनको आपको सभी को एक मेरी एडवाइस है, जो तीन बड़ी अपडेट है वो हम आपको बता दें कि जो stock market में पंद्रह करोड़ से लेकर पच्चीस करोड़ तक लेके सात सौ पचास करोड़ से लेकर चौदह सौ पचास करोड़ तक और पंद्रह सौ करोड़ से लेकर तीन हज़ार करोड़ तक जो भी आप टर्नओवर करते हैं उनमें थोड़ी सी बदलाव हुई है। कोई ये नई बात नहीं है, लेकिन थोड़ा सा इसलिए हुआ है कि अब ज़माने के अनुसार उसकी एक्सपेंसेस के अनुसार उसकी आपके ट्रेडिंग के भी एक्सपेंसेस बढ़ते हैं दोस्तों। तो कभी भी stock आप खरीदते हैं, जो एक दो दो चार पाँच दस stock खरीदते हैं, उस stock को खरीदने से पहले ज़रूर एक बार सोचिए कि कितने टैक्सेस लगते हैं आपके। तो टैक्सेस को देखने के लिए ये चार अपडेट और तीन बड़ी अपडेट जो आपको मिलने हैं। दूसरी तरफ मैं आपको बता दूं, रेलवे के जितने भी स्टॉक्स हैं अगर आपके पास हैं तो ज़रूर आप अपने पोर्टफोलियो में शामिल करना भूलना नहीं दोस्तों। दूसरी तरफ पीएसयू stock, पब्लिक सेक्टर के stock जो महारत्ना stock है, मिनी नवरत्ना है और नवरत्ना stock है, इन सब चौदह stock जो पहले था अब सोलह stock हो गए, जिसमें कि आपको इरकॉन और राइट्स अभी हाल ही में पिछले महीने शामिल हुए हैं। इन सब स्टॉक्स पे नज़र ज़रूर रखना है दोस्तों। अब आपको मैं बता दूं कि जो सबसे बड़ी आपको अपडेट क्या है कि अब stock market में एक नई साफ सुथरा और आने वाला समय जो है private limited की जो भूमिका बहुत सारे गंदगी फैला रहे थे उसको अब डीमेट अकाउंट में डीमेट में ट्रांसफ़र करने की योजना अब इसी मार्च 2024 के बाद सितंबर तक इनको करने की सरकार ने दे दिया अल्टीमेटम और उनको करना डीमेट में ट्रांसफ़र करने की। तो एक private limited की एक और लाइबिलिटी बढ़ गई कि उनको एक और रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ गई, उनको एक सीए के पास जाना है, जाकर उनको डीमेट ऑटोमेटिक उसका फॉर्मेट आ जाएगा, आ गया होगा, आ जाएगा, वो आपको मिल जाएगा। अगर private limited कंपनी आप चलाते हैं तो आपको एक बहुत बड़ा अब एक साफ़ सुथरा ज़िंदगी लाइफ चलाइए, देश की आगे बढ़ाते रहिए। आत्मनिर्भर भारत बनने के लिए आप सभी को कमर कस के रहना दोस्तों। सरकार को बहुत बहुत धन्यवाद इसलिए करते हैं, आभार व्यक्त इसलिए करते हैं कि सरकार ने एक बहुत बड़ा इन्वेस्टर के लिए कुछ ऐसे इन्वेस्टर जो विदेशों में रहते हैं, चाहे वो अमेरिका में हो, ऑस्ट्रेलिया में हो, इंग्लैंड में हो, चाहे दुबई में हो या अरब कंट्री में हो या वेस्टर्न कंट्री में हो, ईस्टर्न कंट्री में हो, कहीं भी हो, वो वहाँ पे अपना भारतीय share बाज़ार की कंपनियाँ अब लिस्टेड होने जा रही हैं। बहुत बड़ी खुशखबरी है, ये सरकार काम कर रही है। सरकार के 2024 के बाद 2024 के बाद share बाज़ार की जो टारगेट है M B A B K Singh की तरफ से, वो आपको मैं पहले दे चुका हूँ और उसका असर अब दिखना शुरू हो जाएगा। इसलिए मैं बोलता दूरदर्शी बनो और अपने लक्ष्य को साधते रहो, अपने टारगेट अपने लक्ष्य से विचलित नहीं होना है, क्योंकि आप चलेंगे दोस्तों तो चलने के पीछे पीछे अच्छे कार्य करेंगे तो बहुत सारी बाधाएं आती है, लेकिन उसको नज़रअंदाज करते रहिए, कभी भी आप सक्सेस होने के लिए कोई नहीं रोक पाएगा। तो चलिए, अगर आपको stock market में बढ़िया कमाई करनी है, कौन सा स्टॉक कमाई करके देगा, किस सेक्टर में कमाई होगी, अगर आपको ये नहीं पता चलता है, सिर्फ खरीदना जानते हैं, लेकर रखते रहते हैं, रखते रहते हैं, खरीदते रहते हैं, कब बेचना है, कब खरीदना है, किस प्राइस में ख़रीदेंगे तो हमको ज़्यादा बेनिफिट होगा, किस लेवल में बेचेंगे, कब बेचेंगे, हम पोर्टफोलियो से निकालेंगे भी नहीं और आपको कंपाउंडिंग प्रॉफिट बुक करते हुए एक चीज़ टेक्निकल जो है आपको पास नहीं है तो हमें double nine two zero five six zero nine three two पे ज़रूर कांटेक्ट कीजिए, आपको अच्छी सलाह मिलेगी और अच्छी राय मिलेगी ताकि आप आर्थिक रूप से संपन्न हो। हमारा मकसद है कि दोस्तों stock market में जो 140 करोड़ की जनसंख्या है, लेकिन 100 करोड़ के आसपास ही अभी तक हमारे आधार सॉरी 120 करोड़ के आसपास ही आधार कार्ड है और 100 करोड़ के आसपास हमारा पैन कार्ड है। और इस इस अनुपात रेशियो में भी देखें तो हमारे stock market में जो भी लोग हैं साढ़े छः सात परसेंट भी नहीं है दोस्तों। इसका मतलब कि अभी बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी share बाज़ार में लोगों को अगर सिखा दे, पढ़ा दे, लोगों को मालूम चल जाए तो हमारा देश, अगर आप संपन्न होते हैं तो हमारा देश भी संपन्न होता है। इसलिए stock market के बारे में जानना हर आदमी को जानना चाहिए और इसकी पहल सरकार ने शुरू कर दी दोस्तों। चलिए देखते हैं आगे इस नवंबर और अगले दिसंबर के बाद 2024 में भारत कितनी तेज़ी से बढ़ने वाला है, stock market बढ़ने वाला है दोस्तों। तो कल का stock market क्या होगा, फ्राइडे को 3 नवंबर 2023 को कौन सा स्टॉक में कमाई होगी, किस सेक्टर में कमाई होगी, वो वीडियो आने वाला है, वो ज़रूर आप देखिए। Pick of the day, pick of the week and ब्लॉकबस्टर स्टॉक और दिवाली पिक्स स्पेशल स्टॉक, इसके बाद वीडियो आएगा, जरूर देखिए, आपको शायद बेनिफिट हो जाए दोस्तों। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। लाइक कर दिए दोस्तों।